नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको हरियाणा के जितने भी राशन कार्ड के टाइप हैं अभी के जो लेटेस्ट 2023 में चल रहे हैं उनके बारे में जानकारी देने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप स्किप करना चाहते हैं तो बेशक आप हमारी वीडियो को यहीं पे छोड़ के चले जा सकते हैं, क्योंकि दोस्तों अगर आप बीच में स्किप करते हैं तो आपको मेन पार्ट और जो भी हम बताने जा रहे हैं उसकी जानकारी आपको नहीं मिल पाएगी। इसीलिए हर पॉइंट हम चुनिंदा आपके लिए लेकर आए हैं और हर पॉइंट को हमने बिल्कुल बारीकी से अपने आप खुद पहले उसको समझा है, फिर आपके लिए यहाँ पर वीडियो तैयार कर रहे हैं। और आपको जो भी पॉइंट हम बताएंगे दोस्तों वह बिल्कुल आपके लिखने वाला है। हो सकता है तो कॉपी पेन लेकर आप साथ में बैठ सकते हैं, क्योंकि हम जो भी बताने वाले हैं वह आज की वीडियो हम आपके लिए जो भी अपडेट लाते हैं धमाकेदार ही होती है, आप सब जानते हैं। तो बिना देरी किए वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो पर आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमने जूम कर दिया है। आप यहाँ पर आपका family id नंबर है और यहाँ पर आपका राशन कार्ड नंबर है और ये है स्कीम और यहाँ पर नेम है ए ए वाई अंत्योदय अन्न योजना। अब दोस्तों government of Haryana S B P L, C B P L यानी कि बी पी एल और ए ए वाई दो प्रकार के राशन कार्ड फ़िलहाल बना रही है। और हरे राशन कार्ड यानी कि जो सफ़ेद राशन कार्ड जिसको हम बोलते हैं वो भी अभी आगे आगे बनने वाले हैं, उनकी वीडियो हम आपके लिए डाल देंगे। जैसे ही कोई अपडेट आती है तो सबसे पहले आपके लिए वीडियो डाल दी जाएगी, आप चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप स्कीम नेम में देख रहे हैं तो इस पर क्या-क्या मिलता है अब आपको समझा देता हूँ। नीचे स्क्रॉल डाउन करते हुए आप नीचे आएंगे, देखिए यहाँ पर है बाजरा। तो बाजरा इनको 17 किलोग्राम लिखा हुआ है और आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर भी इनका आरसी यानी कि राशन कार्ड नंबर है। और वीट यानी कि गेहूं, गेहूं है 18 किलो। तो दोस्तों 17 और 18, 17 दूनी 34 और एक 35, यानी कि आपके सदस्य चाहे 3 हो ये मैटर नहीं करता है, चाहे 5 हो या 3 हो, तो आपको यहाँ पर डिफरेंट पता चल जाएगा कि आपको 35 किलो अनाज या गेहूं या फिर बाजरा के साथ जो गेहूं है उसको मिलाकर टोटल 35 किलोग्राम मिलता है। तो आपके सदस्य यहाँ पर डिपेंड नहीं करते हैं, चाहे अंत्योदय जो अन्न योजना है गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा की ए ए वाई राशन कार्ड है, गुलाबी राशन कार्ड इसको बोलते हैं, तो इस पर आपको 35 किलोग्राम जो है अनाज और साथ में शुगर यहाँ पर एक किलो लिखा गया है। तो आप जायज़ सी बात है, यहाँ पर समझदार सब्सक्राइबर हैं, समझ गए होंगे तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। अब हम आपको टाइप करके दिखाएंगे यहाँ पर जो दूसरा राशन कार्ड है बीपीएल यानी कि पीला राशन कार्ड। अब पीले राशन कार्ड पर क्या-क्या मिलता है वो आपको दिखाएंगे। दोस्तों यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा कि 35 किलोग्राम जो है गेहूं आपको मिलेगी। अब 35 किलो तो डेफिनेटली है, अब उसके अंदर चाहे आपको बाजरा 17 किलो मिले, अगर आपको बाजरा 16 किलो मिलेगा तो आपको 19 किलो वीट यानी कि गेहूं मिलेगी। आप समझदार सब्सक्राइबर हैं तो आप समझ गए होंगे। यहाँ पर शुगर 1 किलो है। इसके साथ साथ प्लस आपको मैं बताना चाहता हूँ, आपको जो 300 रुपया मुखिया के खाते में आपके आने वाला है, क्योंकि दोस्तों आपको जो अभी अभी पीछे मुख्यमंत्री जी ने और साथ में जो चौटाला जी हैं उन्होंने ऐलान किया था कि तो उन्होंने ऐलान किया था कि जो 300 रुपया पहले जो है 250 रुपया तेल का पैसा यानी कि मुस्तर्द ऑयल का पैसा गवर्नमेंट आपको देती थी। जैसा कि आप जानते हैं दोस्तों, पहले आपको तेल मिलता था, 1 किलो तेल जो है गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा देती थी, लेकिन अब उसके स्थान पर आपको जो है 300 रुपया मुखिया के खाते में आएगा। जो भी राशन कार्ड में मुखिया है और वही family id में मुखिया है तो आपका family id में खाता जो है अपडेट होना बहुत ज़रूरी है, तभी आपके पैसे आएंगे। अदरवाइज़ दोस्तों आपके पैसे नहीं आएंगे। तो आप समझ गए होंगे तो खाता किस प्रकार अपडेट करना है, हमने आपके लिए ऑलरेडी वीडियो डाल दी है आपकी सुविधा के लिए। डिस्क्रिप्शन में और आई बटन पर अंत में भी वीडियो मिल जाएगी, देख लीजिएगा किस प्रकार आप खाता अपडेट करेंगे। तो अब हम यहाँ पर ऊपर स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पर भी आपके लिए कुछ डिटेल दी गई है। यहाँ पर जो भी ऑथेंटिकेशन करता है, यहाँ पर देखिए ऊपर लिखा हुआ है एंटाइटलमेंट फॉर आरसी, यानी कि जो चीज़ भी आपको मिलने वाली है। और ऑथेंटिकेशन फॉर आरसी यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपका जो भी बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन टाइप लिखा हुआ है बायो, यानी कि आपका जो थंब है वो लगाया गया है, उसके द्वारा आपको यहाँ पर एफपीएस आईडी किन्होंने आपको अनाज दिया है, और यहाँ पर है मेंबर, यानी कि कौन सा मेंबर आपकी family id में से या फिर राशन कार्ड में से अनाज को लेकर आया है वो यहाँ पर दिया जाता है। और एरर कोड आपका यहाँ पर मिलेगा। एरर जो डेस्क है सक्सेसफुल हुआ है या अनसक्सेसफुल आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। दोस्तों यदि कई बार क्या होता है कि हम वहाँ पर थंप लगाते हैं मशीन में तो एक बार में नहीं आता है, तो वहाँ आपको यहाँ पर डिटेल मिल जाएगी अनसक्सेसफुल की, और बाद में आपका कोई और मेंबर यदि ट्राई करेगा तो उसकी सक्सेसफुल की भी आपको यहाँ डिटेल मिल जाएगी। तो इनका यहाँ पर एक ही बार में सब कुछ ओके हो गया था, सक्सेसफुल हो गया था। डेट यहाँ पर आपको मिल जाती है कि किस डेट को ये अनाज दिया गया है, और टोटल ऑथेंटिकेशन इनके द्वारा की गई जो ये नेम है, जो मेंबर है, वो यहाँ पर दर्शाई जाती है। उसके नीचे आ जाता है ट्रांजैक्शन डिटेल फॉर आरसी, यानी कि दोस्तों आपको क्या कितना मिल रहा है, कौन लेकर आ रहा है, किसके द्वारा मिल रहा है, वो सब यहाँ पर जानकारी दी जाती है। तो दोस्तों अब हम आपको एक आईडी और टाइप करके दिखाएंगे जो कि आपके लिए एसबीपीएल है। तो दोस्तों हमने यहाँ पर एक नया जो आईडी है वह टाइप कर ली है। आपको कुछ डिजिट दिखाई दे रहे हैं टू डब्ल्यू एक्स जे, बाकी के हमने सिक्योरिटी पर्पज़ से हाइड किया है। दोस्तों किसी का डाटा आपको नहीं दिखा सकते, आपका होता तो भी हम किसी को नहीं दिखाते। तो दोस्तों यहाँ पर फिर से मेंबर डिटेल फॉर आरसी आ चुका है। जो राशन कार्ड नंबर है वो यहाँ पर दर्शाया गया है, और साथ के साथ यहाँ पर देखिए कितने मेंबर हैं, ये दो मेंबर हैं, और सीडिंग इनका आधार स्टेटस है, और स्कीम नेम आप यहाँ पर देख सकते हैं एस बी पी एल। तो इनका है स्टेट बिलो पॉवर्टी लाइन, ये राशन कार्ड है दोस्तों। और एक और राशन कार्ड होता है, यानी कि दोस्तों पीले राशन कार्ड हम बीपीएल को बोलते हैं, लेकिन बीपीएल की जो हरियाणा में श्रेणी है वो दो हैं, दो प्रकार की श्रेणी है, एक है एस बी पी एल और एक है सी बी पी एल। तो एस बी पी एल आप स्टेट बिलो पॉवर्टी लाइन उसको बोलते हैं, और दो जो सी बी पी एल है उसको हम दोस्तों सेंट्रल बिलो पॉवर्टी लाइन बोलते हैं। तो जो सेंट्रल लेवल का होता है बी पी एल वह सी बी पी एल होता है, और जो स्टेट लेवल का होता है वह एस बी पी एल है। तो इनका जो राशन कार्ड है वह स्टेट बिलो पॉवर्टी लाइन है। तो अब हम नीचे स्क्रॉल डाउन करके बताएंगे कि आपको एस बी पी एल पर क्या मिलेगा। एंटाइटलमेंट आपका यहाँ पर बाजरा जो है पाँच किलो दर्शाया गया है और साथ में गेहूं आपकी पाँच किलो दर्शाई गई है और एक किलो यहाँ पर आपको चीनी मिलेगी। तो दोस्तों अब आप यहाँ पर समझ गए होंगे कि पाँच किलो प्रति व्यक्ति ही आपको यहाँ पर मिलने वाला है। जो इनको टोटल है वह दस किलो गेहूं मिलेगी या फिर मिक्स करके बाजरा भी आपको मिल सकता है, वो डिपेंड करता है देने वाले पर, और साथ में एक किलो शुगर मिलेगी। तो दोस्तों उसके बाद आपको फिर से वही यहाँ पर ऑथेंटिकेशन फॉर आरसी मिल जाएगी कि कौन लेकर आ रहा है, किस डेट को लेकर आ रहा है और यहाँ पर कोड एरर हुआ है या नहीं हुआ है, वो सारी डिटेल आपके सामने है। उसके बाद ट्रांजैक्शन फॉर आरसी वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी कि जो टोटल जानकारी है कौन लेकर आया है, किसके द्वारा दिया गया है, किस मंथ में आया है, किस ईयर में आया है, किस डेट को आया है, कितना वेट मिला है, कितना राइस, कितना शुगर, कितना आटा, कितना ऑयल, वो सब जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। दोस्तों दाल वगैरह सब कुछ यहाँ पर दर्शाया जरूर गया है और P M G K A Y की भी यहाँ पर जो है दर्शाई गई है। आप यहाँ से जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो यहाँ से है, आप देख सकते हैं। बाकी यहाँ पर अभी जीरो जीरो है क्योंकि दोस्तों सेंट्रल का जो है अभी गवर्नमेंट शुरू करने वाली है। I think एक अप्रैल से शुरू हो सकता है, क्योंकि आप सब जानते हैं कि जो हम वीडियो डाली है, आप अगर हमारे चैनल को देखते हैं तो हमने उसमें आपको बताया हुआ है और मुख्यमंत्री जी ने स्वयं अपने मौखिक रूप से बताया हुआ है कि आपको क्या कुछ मिलता है। तो दोस्तों अब डिफरेंट आप खुद यहाँ पर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपको एस बी पी एल पर क्या मिलता है और ए ए वाई राशन कार्ड पर क्या मिलता है, क्या भेद है इसमें। आपको ज़्यादा मात्रा में अगर कहें तो दोस्तों आपको ए ए वाई राशन कार्ड आपके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद है क्योंकि वह गुलाबी राशन कार्ड है और एक लाख से कम इनकम वालों का। और दोस्तों एक लाख से कम जिनकी इनकम है ए ए वाई राशन कार्ड उनका ही बनता है, गवर्नमेंट उनका ही बना रही है। लेकिन आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि पचहत्तर हज़ार से एक लाख जिस प्रकार अभी जो वेरिफिकेशन है वह हम आपको बता देते हैं कि सबसे जो डाउन पॉइंट है वह है पाँच हज़ार, पाँच हज़ार से पच्चीस हज़ार वेरीफाई होगी, और या फिर आपकी पच्चीस हज़ार से पचास हज़ार वेरीफाई होगी, या फिर पचास हज़ार से पचहत्तर हज़ार होगी, पचहत्तर से एक लाख होगी, एक लाख से एक चालीस होगी, एक चालीस से आपकी एक अस्सी होगी, एक अस्सी से आपकी ढाई लाख होगी, ढाई लाख से आपकी पाँच लाख तक होगी। तो ये ऐसा सर्कल है दोस्तों, आप समझदार सब्सक्राइबर हैं तो समझ गए होंगे, वीडियो को लाइक कर देना। तो दोस्तों ये था डिफरेंट कि आपको जो अनाज है वह बीपीएल को क्या मिलता है और आपको जो एएवाई राशन कार्ड है उनको क्या मिलता है। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। बाकी दोस्तों अगर फ़ायदे की बात करें तो आपके लिए ज़्यादा जो फ़ायदेमंद है वह राशन कार्ड हमने बताया आपको ए ए वाई आपके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद है, क्योंकि उनको अंत्योदय जो श्रेणी है उसमें गवर्नमेंट ने डाला है, उनको जो है अंत्योदय अन्न योजना के तहत राशन कार्ड बनता है और साथ के साथ उन्हें लोन वगैरह भी मिलेगा। एक एक लाख रुपए तक का लोन अभी बैंकों में आने वाला है, जो कि आप स्वयं मुख्यमंत्री जी के मौखिक रूप से भाषणों में सुन सकते हैं। लिंक आपको हर एक वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अगर आप देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। बाकी दोस्तों जो बीपीएल राशन कार्ड है वो भी आपके लिए कम फ़ायदेमंद नहीं है, उसमें भी आपको बहुत सारी स्कीमें, बहुत सारे फ़ायदे और साथ के साथ अगर आपके सदस्य मान के चलिए यहाँ पर पाँच प्लस हो जाते हैं तो आपका अनाज भी ए ए वाई के समान ही हो जाता है। कई बार तो आपका A A Y ration card से ऊपर भी चला जाता है यदि आपके आठ प्लस सदस्य होते हैं तो आप यहाँ पर खुद समझ गए होंगे। बाकी दोस्तों अगर बात करें यहाँ पर अनाज की तो आपको 10 किलो और शुगर 1 किलो और साथ में जो 300 रुपया है वो इनको भी मिलने वाला है, चाहे एस बी पी एल हो या फिर सी बी पी एल हो, तो इनको भी साथ के साथ जो है 300 रुपया मुखिया के अकाउंट में आएगा, जैसा कि गवर्नमेंट का कहना है। बाकी दोस्तों ये था। अब अगली वीडियो हम आपके लिए डालेंगे कि कौन-कौन सी योजनाएँ आप जो हैं एस बी पी एल पर अप्लाई कर सकते हैं। टोटल आपके लिए हर एक जीरो से लेकर 101% तक जितनी भी सरल की 336 से 36 योजनाएँ हैं उन सब में से आपको एस बी पी एल पर आप कौन-कौन सी योजनाएं अप्लाई कर सकते हैं, इसके अलावा सी बी पी एल पर आप कौन-कौन सी योजनाएं अप्लाई कर सकते हैं, इसके अलावा ए ए वाई अंत्योदय अन्न योजना राशन कार्ड पर आप कौन-कौन सी स्कीमें अप्लाई कर सकते हैं, उसकी वीडियो हम आपके लिए नेक्स्ट ज़रूर डालेंगे ताकि आपको पता चल सके। बाकी डिफरेंट भी बताएंगे इन सब में और कौन-कौन सी स्कीमें आप एस बी पी एल पर अप्लाई कर सकते हैं बट ए ए वाई पर नहीं कर सकते, या फिर ए ए वाई पर कर सकते हैं बट एस बी पी एल या फिर सी बी पी एल पर नहीं कर सकते, वो भी टोटल आपको जानकारी देंगे। तो इसीलिए आप हमारे चैनल को नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बाकी दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को दोस्तों के साथ, भाई बहनों के साथ सभी जगह पर शेयर ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को प्यारा सा लाइक देते हुए ज़रूर जाइएगा। और आपके मन में कोई भी S B P L, C B P L, A A Y या फिर अन्य राशन कार्ड या फिर कोई स्कीम योजना के बारे में कुछ भी पूछना है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। बाकी दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट एक नई अपडेट, नई धमाकेदार वीडियो के साथ।